नमस्कार दोस्तों, कैप्टेन कुकिंग चैनल में आप सभी का स्वागत है। वैसे तो फूल गोवी पूरा साल मिलते रहता है। लेकिन सर्दियों में ताजी फूल गोवी की सबजी का टेस्ट कुछ अलगी रहता है। तो मैं आज आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। बहुत ही डेलिशस एकदम यूनिक रेसिपी जो आप सभी को बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनना स्टार्ट करते हैं। तो देरी किस बात की। तो यहाँ पर मैंने तीन मीडियम प्याच को अच्छे से छील लिया है। और एक टमाटर को पानी में डाल देंगी। यहाँ पर हमें दो आलू की जरूरत पड़ेगी। देखिए मेरे हाथ में एक आलू है जो हाट सिप में बना हुआ है। इसे मैं अच्छे से छील लूँगी। यह देखिए और इन्हें पानी में डालते जाएंगे क्योंकि यह काले पड़ जाते हैं। यह देखिए मैंने आलू को छील लिया है और इन्हें भी पानी में डालकर अच्छे से रगड लेंगे। ताकि इनसे सारी मिट्या निकल जाए। अब मैंने प्याज ले लिया। एक प्याज के चार भाग करेंगे। यह देखिए। चार मतलब आठ हो गी है। इसी तरीके से अगला प्याज को भी काट लेंगे। यह देखिए। इस तरीके से इनके टुकड़े बनाने हैं। बड़े बड़े पिस। यह देखिए। आप इनकी कलियों को अलग-अलग कर लेंगे। देखिए। अलग-अलग करते हुए इनको अलग रखेंगे। और जो इनका अंदर का वाइट पाठ है उसे अलग कर लेंगे। दोस्तों यह देखिए। मैंने सभी को काट लिया है और अलग कर लिया है। बड़े वाले एक प्लेट में अलग रख दिये। और छोटे वाले तुकड़े जो हैं उनको जार में रखेंगे। इनके पीछ लेते हैं। मैंने प्याच के जो अंदर का वाइट भाग होता है उन्हें मिक्षी के जार में डाल दिया। और इसमें एक टमाटर भी काट दिते हैं। यह देखी। अब इसे अच्छा स्वाद लाने के लिए इसमें कुछ मसाले डालते हैं। इस पर डालेंगे चार से पार लेसुन की के लिए। तीन हरी मिर्च, एक इंचे अद्रक का और कुछ खड़े मसाले जैसे की एक हरी लाइची, एक लॉंग, एक टुकड़ा दालचीनी का। एक चम्माट खड़ा धनिया, आधा चम्माट जीरा, चार से पांच काली मिर्च और थोड़ा खसकस। थोड़ा सी पानी डालके इससे बारीक पीछ लेते हैं। यह देखिए इस तरीके से, अब इसे हम एक बावल में निकाल लेते हैं। थोड़ा सी पानी डालेंगे मिक्सिके जार में और उसे भी बावल में डाल देते हैं। सब्जी के लिए प्यास टमाटर और मसाले तो हमने अच्छे से पीस कर रख लिया है अब जो मैंने यहां पर आलू को धोए थे उन्हें इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे बड़े टुकड़े नहीं बनाएंगे बड़े टुकड़े बनाने पर यह अ सब्जी जड़पड बनकर तयार हो जाएंगे यहां पर मैं सभी आलू को अच्छे से बारी काट लेती हूँ यह देखिए आलू मैंने काट लिए हैं और इस बाउल में रख दिए अब यहां पर मैं फुल गोवी कोवी इस तरीके से काट लेती हूँ यह देखिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं गैस में मैंने एक कड़ाई चाड़ा ली है और मीडियम आज करी है इसमें दो टेवल स्पून तेल डालेंगे मैंने हापर सरसुका ही तेल लिया है आप रिफैंट तेल भी ले सकते हैं यह देखिए तेल हमारा मीडियम गरम हो चुका है अब देखिए जो प्लेट में मैंने बड़े बड़े प्याच के टुकड़े काटके रखे थे उन्हें डाल देंगे इन्हें तेज आज में ही फ्राय करने है यह देखिए ताकि क्रंची बने रहे जलाना नहीं है इन्हें चलाते रहे प्याच को फ्रै करने में दो मिनट लगे हैं अब इसमें हलका सा गोल्डन कलर आ गया है अब इन्हें निकाल लेते हैं ये देखिए कर्ची को किनारे करके सारा तेल निकालने फिर इन्हें प्लेट में रख लिते हैं अब डालेंगे एक चम्मच जीरा, हाप, चम्मच कलोंजी और थोड़ा सा हींग डाल कर इसे चटकने देंगे ये सबी चीज अच्छे से भून गए हैं इन्हें से अच्छी सी खुजबू आने लगी है अब जो हमने आलू और गोवी काटके रखा था उन्हें भी इस कर लेते हैं हलकी आच में मीडियम टू हाई फ्ले में इन्हें चलाते रहीं ताकि सब्जी तले में ना चिपके सब्जी को तब तक चलाएंगे जब तक इसमें गोल्डन कलर ना आ जाए गोवी और आलू हलका सा भून गये हैं अब हमने जो प्याज और टामाटर पीस के सब्जी में मिला लेते हैं सब्जी को स्वादिष्ट और लाजवाब बनाने के लिए इसमें डालेंगे खाब चम्माच हल्दी पाउडर एक चम्माच कस्मीरी लाल मीर्च पाउडर स्वाद के अनुसार नमक इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे अब इसे ढखकर दो मिनट हल्की आज में पकने देते हैं दो मिनट बाद ढखकन निकालेंगे और ये देखी कितना अच्छा कलर आया है सब्जी आधा तो पक गया है आधा पकना बागी रह गया है जो हमने प्याज फ्राइ करके रखा था उसे भी इस सब्जी में मिला लेते हैं और इसे हलका चला लेते हैं यहाँ पर इसे तरीदार बनाने के लिए इसमें मैं एक कप पानी डालूंगी और इसे धकन मार के तीन मिनट और पकाएंगे ये देखे तीन मिनट बाद कितना अच्छा सा कलर आ गया और सब्जी अच्छे से पक गई है यहाँ पर आलू और गोबी पका की नहीं इसे अच्छे से चेक करते हैं ये देखे अगर इसे दबा रहे हैं तो अच्छे से मैस हो रहा है इसका मतलब हमारी सब्जी बनकर रडी है हमारी आलू गोबी की सब्जी बनकर तयार है अब मैं इसमें बारी कटा हुआ हरा धन्या भी डाल लूँगी ताकि अच्छी सी खुजबू आ जाए और थोड़ा सा इसमें यहीं भी डाल देंगे ताकि सब्जी बहुत स्वादिश्ट लगे सब्जी को प्लेट में सर्विकल लेते हैं यह देखिए कितनी अमेजिंग सब्जी बनी हुई है वाव लग रहा है ना सुपर डूपर टेस्टी इसके उपर हलका हरा धन्या भी डाल देते हैं यह देखिए आप भी एक बार जरूर मेरे तरीके से बनाए बहुत स्वादिश मैं मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई टेक कियार